हेलो बच्चों, तो आज मैं तुम लोगों को दिखाने जा रहा हूं total internal reflection through right angle triangle prism. ये उस prism का डायग्राम है और ये है अपना prism. ओके, यहां पर ये है 90 डिग्री एंगल। Prism के सामने मैंने कुछ ऑब्जेक्ट रख दिया है। इस ऑब्जेक्ट से इमेजेस prism के ये सरफेस के थ्रू नॉर्मली prism के अंदर जा रहा है और अंदर जाने के बाद prism के इस सरफेस में ये इंसिडेंट हो रहा है। अगर angle of incidence critical angle से ज्यादा हुआ तो totalinternalreflection perform होगा। ओके बच्चों, देखो totalinternalreflection हो रहा है, इसीलिए जो इमेजेस है वो इस तरफ से हमें दिख रहा है। ओके, और ये क्यों पॉसिबल हो रहा है? Due to totalinternalreflection. Okay बच्चों, थैंक यू।